आदने प्रदान मंतिक राम राम जा भारत माता की भारत माता की शक्ति स्वरुपा जीन माता जी शाला सर्बाणाजी महराज बाबा खाटु श्याम जी और वीर गोगाजी महराज ने मारो बारम बार प्रणाम राजस्तान पराक्रम और परिस्रम की धर्ती है ये वीर माताओं की धर्ती है ये वीर बेटों को जन्म देने वाली वीर विरांगना माताओं की पवित्र भूमी है आर इसलिए आर इसलिए राजस्तान जो ठान लेता है वो पत्थर की लकीर बन जाता है और यही जज़बा मेरे सामने देख रहा है गर्मी और धूप ने भी हिम्मत की परिशा लेना शुरू कर दिया है लेकिन आज देखिए परमात्मा की कुर्पा मौसम जरा ठीक लग रहा है और जब कुदरत साथ देती है ना तो इशारा भी करती है कि हवा का रूप किस तरफ है साथियों राजस्तान का किसान मेरे राजस्तान का नौजवान और आप सब माताएं बहने इतनी बड़ी संख्या में दूर दूर से हमें अपना आश्रवात देने आए है और पूरा राजस्तान कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार और आज चुरू ने ये बता दिया है कि चार जून चार जून चार जून और जब मैं चुरू आया हूँ तो दिल्ली से नरेंद्र देवेंद्र के लिए आथिरवात मांगने आया है और जब नरेंद्र देवेंद्र के लिए आथिरवात मांगता है तो आप लोग छप पर फार करके दे देते हैं साथियों बैटिए देवे नवे जी आज पुरा देश विक्सीद भारत होने के संकल्प पर काम कर रहा है और इसमें राजस्थान की बहुत बड़ी भुमिका है जब राजस्थान विक्सीद होगा तो भारत भी विक्सीद होगा बीते दस साल में मोदी ने देश पे जो काम किये हैं उन्होंने विक्सीद भारत की नीव तयार कर दी है आज पूरी दुरिया हरान है कि भारत इतनी तेजी से कैसे विकास कर रहा है दुनिया को पता नहीं है कि भारत की इस मिट्टी की बात ही कुछ और है हम जो ठान लेते हैं वो पूरा करके दिखाते हैं पिछले दस साल में आपने देश को बदलते देखा है आप याद करिये दस साल पहले तब देश कितनी खस्ता हालत में था कॉंग्रेस के बड़े-बड़े गोटालों और लूट के काराण अर्थ ववस्ता चर्मरा गई थी दुनिया में भारक की साख गिर्ती जा रही थी आप यादी के इतने दसक बाद भी देश के लोग जीवन की छोटी छोटी जरुवतों के लिए जूज रहे करोडों गरीवों के सर पर छत नहीं थी करोडों लोगों को पीने का पानी उप्लप्त नहीं था हमारे गाउं अंधेरे में डुबे थे वहां बिजली भी नहीं पहुंची थी और लाखों करोड की लूट से सरकारी खजाना खाली ही रहता था आप लोगों ने भी सोचा होगा लिया जब हालत इतनी खराब थे इतने दसकों तक बुराईया थी तो इसका मन पर भी असन होता है और आप सब देश वासियों ने मान लिया था कुछ बदल नहीं सकता अब देश का कुछ हो ही नहीं सकता हर कोई निराशा में डूबा हुआ था इसी हतासा निराशा में 2014 में आपने गरीब के इस बेटे को अपनी सेवा का मोका दिया हतासा निराशा ये मोदी के पास भी नहीं फटक सकती और मैंने तै किया कि हालात बदलने ही होंगे और मेरे लिए तो मेरा भारत मेरा परिवार है हमें इमांदारी से काम किया कोरोना जैसा इतना बड़ा संकट आया दुनिया सोचने लगी थी कि भारत तो बरबाद हो जाएगा दुनिया को भी बरबाद कर देगा लेकिन इसी संकट में हम भारतियों ने अपने देश को दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी आर्थ वबस्ता बना दिया हम भी कह सकते थे भई क्या करो पुरी दुनिया में आपदाई है हमारी यहां भी आपदाई है मैं क्या करो और हो सकता है देश वाले मान भी लेते हैं लेकिन मोदी ने वो रास्ता नहीं चुड़ा है चुनवतियों को चुनवति देना यही तो हमारी मिट्टी की ताकत होती है और हमारे राज़तान में तो कहते हैं अपनी करणी पार उतर नहीं हमने परिश्रम किया और परिणाम लाकर के दिखा दिया दस वर्सों में हमने करोणों गरीबों को प्रधान मंत्री आवाज योजना के तहत पक्के आवाज दिये पक्के घर दिये जिनकी तिन तिन चार चार पिड़ी जुकी जोपड़ी में जिन्द की गुजारती थी जो फुटपात पर जीने के लिए मजबूर थे ऐसे करोणों लोगों को पक्के घर दिये और मुझे खुसी इस बात की है कि हमने जो पक्के घर दिये न उसमें अधिकतर पक्के घर मेरी माताओ बेहनों बेटियों के नाम पर है वरना हम तो जानते हैं अमारी समाज रचना ऐसी रही है कि घर होगा तो पुरुष के नाम पर गाड़ी होगी पुरुष के नाम पर खेत होगा पुरुष के नाम पर दुकान होगी पूरुष के नाम पर, सब कुछ पूरुष के नाम पर, मोदे ने ताय कर लिया, कि सरकार जो घर देगी, वो मेरी महलाओं के नाम पर होगा। आप याद करिए, पहले जब घर बनाने के नाम पर, योजनाय आती थी, तब क्या होता था, गरीब को पता भी नहीं चलता था, उसके नाम का पैसा, सरकार में बैठे लोग, और उनकी पार्टी के लोग खा जाते थे। लेकिन अब पैसासी धे गरीब के खाते में जा रहा है। अब गरीब को पक्का घर भी मिल रहा है, गर में जरूरत की सुविदाएं भी मिल रही है। साथियों, आज जब हम जल जीवन मिशन योजना लेकर, गर गर में पानी का कनेक्शन भी देने का लगातार प्यास कर रहे। राजस्तान में करीब पच्चास लाख घरों में पीने का पानी पहुंचाने का कनेक्शन दिया जा चुका है। कॉंग्रेस सरकार हमारी इस योजना में भी ब्रस्टाचार करने का मोका नहीं छोडती थी। अब उन कमियों को भी दूर किया जा रहा है। वहां पीछे सुनाई नहीं देता क्या। सुनाई दे रहा है। अच्छा यह तो आपका उत्सा है इसलिए। देखे राजस्तान के साड़े चार करोड जरुरत बंदों को हर महिने मुप्तराशन भी दिया जा रहा है। यानि जीवन के हर पड़ाओ पर भाजपा सरकार गरीब के साथ खड़ी है। जो काम इतने दसक में नहीं हुए वो हमने दस साल में करके दिखाए। और इसलिए मैं कहता हूँ जब नियत सही तो नतीजे सही। और साथियों, बेस साल में जो हुआ लोग तो कहते हुआ बहुत कुछ हुआ, पहले की सरकारों के तुल्ना में बहुत कुछ हुआ, आप भी कहते हैं, अरे मोधी जी तो रात दिन दोड़ते हैं, काम करते ही रहते हैं, सोते हैं के नहीं सोते हैं, आप लोग बताते हैं, मुझे पता है, लेकिन काम कितना भी क्यों न हुआ हो, औरों की तुलना में अनेक पुना हुआ हो, लेकिन मोधी के मन की बात में आज चुरू मैं बता देता बता दू, बता दू, देखिये जो अब तक हुआ है न, वो तो ट्रेलर है, ट्रेलर. आप आजकल बड़ी-बड़ी होटल में खाना खाने जाते हैं न, तो पहले एपेटाइजर लेकर के आते हैं, थोड़ी-थोड़ी दो-तीन-चार जरा बड़ी चटा के दार चीजे परोस्ते हैं, तो कभी लगता है यार इतना आ गया, पेट तो भर गया, आप खाना क्या है न, वो तो एपेटाइजर है, एपेटाइजर, अभी तो पूरी खाने की ठाली आली बाकी है, बहुत कुछ करना है भाईयो, बहुत सारे सपने हैं, हमें देश को बहुत आगे लेके जाना है, साथियों, आज देश में मोदी की गारंटी की चर्चा हो रही है, मोदी की गारंटी कैसे पूरी होती है, और कितनी रप्तार से पूरी होती है, राजस्तान उसका बहुत बड़ा उदारन है, मैंने मेरी माता और बहनों को गारंटी दी थी, कि गरीबों का उजवला सिरिंडर सस्ता किया जाएगा, ये गारंटी पूरी हो गई है, मैंने युवाओं को गारंटी दी थी, कि बीजेपी सरकार बनते ही, कॉंग्रेस के पेपर लिक इंडरस्ती के खिलाब जाँच बिठाई जाएगी, ये गारंटी भी पूरी हो गई है, मैंने ये भी गारंटी दी थी, कि राजस्तान का मेरा किसान, सेखावटी के मेरे लोगों के लिए, पानी की समस्या को खत्प किया जाएगा, जिस E.R.C.P. प्रोजेक को कॉंग्रेस ने लटका कर रखा था, हमने उसे नकेबल शिक्रूत किया, बल्कि तेजी से काम भी जारी है, इससे पीने के पानी और लाखों हैक्टर जमीन को सीचाई का भी लाब मिलेगा, हमने हर्याना से समझोता करके, शेखावटी में पानी लाने का रास्ता भी साप कर दिया है। भाई और भेनों, भाजपा जो कहती है, वो जुरूर करती है। दूसरी पार्टियों के तरह भाजपा केवल गोषणा पत्र नहीं जारी करती हम तो संकल्प पत्र लेकर गयाते हैं। 2019 में हमने जो संकल्प पत्र जारी किया था, उसके जादातर संकल्प पूरे हो चुके हैं। और दो साल कोविर के संकट के बावजूद भी, मोदी ने आपको जो वादा किया था, वो वादा पूर्णा करने के लिए एडी चोटी का जोर लगा दिया है। राजस्तान के मेरे भाई बहन, जम्मु कश्मीर की धर्ती पर, जो मेरे बीर जवान शहीद हुए न, उसमें मेरे इस सेखावटी के जवान भी शहादत मोली थी। उजम्मी कश्मीर जहाँ पर मेरे राजस्तान के भीरों का रक्त, आज उजम्मी कश्मीर से आर्टिकल तीन सो सतर खत्म हो गया। तीन तलाग पर कानून हमारी मुस्लिम बहनों की मदद कर रहा है। और मेरी मुसल्मान माता ये बहने समझे, ये तीन तलाग आपके जीवन पर तो खत्रा था ही था। मेरी मुस्लिम बेटियों के सर पर तलवा लटकती रहती थी। मोदी ने आपकी रक्षा तो की है, लेकिन मोदी ने हर मुसलिम परिवार की भी रक्षा की है। क्योंकि मुसलिम परिवार का वो पिता, वो कभी सोचता था कि बेटी की शादी करके बेजा तो है। दो-तीन बच्चे हो जाएंगे, उसके बाद अगर वो तीन तलाग करके बापिस बेज देगा, तो मैं बेटी को कैसे समालू। भाई को लगता था, अगर तीन तलाग के कारण मेरी बेहन गर वापिस आ गई, तो मेरा परिवार कैसे चलेगा। हर मा को लगता था, कि इतने उत्सा और उमंग्य साथ, बेटी को शादी करके भेजा है। लेकिन तीन तलाग केह करके, अगर बेटी को लौटा दिया, तो मेरी बेटी की जिन्दगी का क्या होगा। याने पूरा परिवार, तीन तलाग के नाम पर, लटकती तलवार के नीशे मुसिबत में जिन्दगी गुजारता था। मोदी ने सिरफ मुस्लिम बहनों को नहीं, सभी मुस्लिम परिवारों की जिन्दगी को बचाया है। लोग सभाओं में महिलाओं के लिए आरक्षन का कानून भी संसत्य पारित कर दिया है। यह भाजपाई है, जिसका संकल्प पत्र भी अपने आप में एक गारंटी माने जाना लगा है। साथियों, आज मैं चुरू आया हूँ, तो कुछ पुरानी आदे भी ताजा हो रही है। इससे पहले मैं जब 26 फरवरी 2019 में चुरू आया था, तो उसी समय देश ने बाला कोट में एर स्ट्राइक की थी। हमने आतंकियों को सबक सिखाया था, और तब मैंने जो शब्द कहे थे, चुरू की धर्थी पर, जिन शब्दों को मैंने दोराया था, मैं आज फिर एक बार इस वीरों की धर्थी पराया हूँ, तो मेरे उन भावों को दोराता हूँ। तब मैंने कहा था, यहीं चुरू मैं कहा था, सोगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूगा, मैं देश नहीं रुकने दूगा, मैं देश नहीं जुकने दूगा, मेरा बतन है भारत मा को, तेरा शीष नहीं जुकने दूगा। लेकिन साथियों, आपको याद होगा, हमारी सेना ने जब, सर्फिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक की तब कॉंग्रेस और उसके साथ ही क्या भाचा बोल रहे थे। इसी गबंडिया गडबंदन के लोग हमारी सेना से शौर्य के सबूत मांग रहे थे। भाई और बहनों, सेनाओ का प्मान, देश का विभाजन ये कॉंग्रेस पार्टी की पहचान है। जब तक इंडी एलाइज के लोग सत्ता में रहे, इन्होंने हमारे जवानों के हाथ बांद कर रखे। दुश्पन हमला करके चला जाता था, ये जवानों को जवाब देने की इजाज़त नहीं देते थे। हमारे जवान वन रैंक, वन पैंशन की मांग करते थे, कॉंग्रेस दे इसे भी पुरा नहीं होने दिया। हमारी सरकार मनी तो हमने सहिनीकों को वन रैंक, वन पैंशन की अधिकार भी दिया। और सीमा पर पलट मार करने की छूट भी खुली छूट दे दिये। आज दुश्मन को भी पता है ये मोदी है ये नया भारत है ये नया भारत गर में गुश कर मारता है साथियों बेज हिच से भी ज़्यादा कॉंग्रेस ने हमेशा तुष्टी करण को प्राथविक्ता दी है ये लोग तुष्टी करण के लिए किस हद तक जा सकते हैं ये देश ने देखा है ये वो लोग हैं जिनोंने कौट में जाकर कहा था कि प्रभू स्री राम तो कालपनीक है अभी कुछ महिने पहले ही आयोध्या में बव्य राम मंदिर का सपना पूरा हुआ पूरा देश प्रान प्रतिष्टा का उत्सव मना रहा था लेकिन कौंग्रेस पार्टी कोले आम हमारी आस्ता का अपमान कर रही थी साथियों दो देश ने कौंग्रेस पापों की हमेशा किमत चुका ही है और अब यह पी तो मुझे पत्रकार बता रहे थे कि कौंग्रेस पार्टी ने एक एडवाइजरी निकाली है और एडवाइजरी भी इतनी डरे डरे निकाली है उन्होंने कौंग्रेस की सभी काईयों को कहा है कि आयोध्या राम मंदिर की चर्चा अगर निकल पड़े तो मूँ पे ताला लगा देना कुछ बोलना ही मात उनको लगने लगा है कि अगर राम का नाम लिया तो पता नहीं कब राम राम हो जाए यह हाल हो गया उनका एडवाइजरी निकालनी पड़ रही है भाईयों भेनों हमारा देश हमारी आस्ता इनका इतना घोर अप्मान यह देश सेह नहीं सकता है लेकिन भाईयों मैंनों अब जब इन परिवारवादी प्रस्ताचारियों की लूट का हिसाब हो रहा है तो यह सब एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्ताचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्ताचारी बचाओ अम मुझे बताइए ब्रस्ताचार हटना चाहिए कि ने हटना चाहिए देश को ब्रस्ताचार से मुक्त करना चाहिए कि ने करना चाहिए ब्रस्ताचार ने देश को बरबाद किया है कि नहीं किया है प्रस्टाचार ने नव स्यवानों के सपनों को चूर चूर किया है कि नहीं किया है क्या अगर मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता हूँ कि सही है कि गलत है सही है कि गलत है मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई जारी रखो आपके अशिरवाद हैं पूरी ताकत से अशिरवाद मिलेंगे आपने देखा होगा इस समय गमंडिया गड़मंदन के लोग चुनाव की रेलिया नहीं कर रहे हैं प्रस्चाचारियों को बचाले की रेलिय कर रहे हैं आप मुझे बताईए कॉंग्रेस के साउसत के ठिकाने पर छापा पड़ा और वहां से अलमारी में बक्सों में बंद किये हुए तीन सो करोड रुपय से जादा मिले और टीवी पर देश ने देखा और केवल कॉंग्रेस के एक साउसत के पास से एक जगा पर से तीन सो करोड का खजाना मिला है और क्या क्या होगा वो तो भी खोजना है दस साल में अकेले ईडी ने ब्रश्टाचारियों से एक लाग करोड रुपय से जादा की संपति जब तक ही है और मैं आप से पूछता हूँ ऐसे लोगों पर कारवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए ऐसे लोगों ने जिंदगी जेल में बितानी चाहिए मैं इन प्रश्टाचारी परिवारवादियों से कहना चाहता हूँ कितने भी जूट फेलालो ये मोधी डरने वाला नहीं है साथियों कॉंग्रेस और इंडी घडबंदन का सिरफ अपना हीत यही उनका कारकम है इने गरीब दली सोसी वंचित के कल्याण से उनके सम्मान से कोई मटलब नहीं है ये वही लोग हैं जिनोंने कभी बाबा साब आमबेड का सम्मान नहीं किया इसी कॉंग्रेस ने बाबा साब को दसकों तक भारत रत्न नहीं मिलने दिया इन लोगों ने देश में आपातकान लगाया, सम्मिधान को बंदग बनाया इस इंडियन लाइन्स के लोगों ने कभी पिछना वरगायों को सम्मिधानिक दर्जा नहीं दिया दसों को पुरानी ये मांग मोदी ने पुरी की बाजपा ने देश को दलीत राश्पती दिये, देश की पहली आदिवाती माहिला राश्पती दी दी लेकिन इने चुनाव हरवाने के लिए इंडिय गडबंदन वालों ने पुरी ताकट लगा दी अब उन्नीस एप्रिल को सोशितों वंचितों के ऐसे विरोधियों के साथ क्या करना है आपको पता है ना अपनिया राजतान में कहते हैं अकल मन्ने इशारोई गणो साथियों चूरू में बाई देवेंद्र जान जड़ी आजी जुन्जनु में शुपकरण चौधरी जी सीकर में स्वामी सुवेदानन सर्थ्वती जी मैं आज आपके पास उन सब के लिए आशिरवाद मांगने आया और आप मैंसे बहुत कम लोगों को पता होगा मैं आज बता देना चाहता हूँ चूरू में जो उमीद्वार है देवेंद्र और दिल्ली में है नरेंद्र आप मैंसे बहुत कम लोगों को पता होगा देवेंद्र के साथ मेरा बहुत पूराना नीकट नाता रहा है और जब मैं देवेंद्र को पहली बार मिला जब मैंने उसकी मा की बाते सुनी मेरे मन को छूग गया कि मेरे देश के आन बान के शान के लिए सेखावटी की गरीब मा अनपड मा अपना बेटा जिसका शरीर मुसीबतों से गुजारा करने वाला शरीर है लेकिन उसको भी दुनिया में देश का नाम रोशन करने के लिए मा प्रेरित करती है और देवेंद्र भी गरीबी की परवा किये बिला जी जान से जुड़ करके भारत का सम्मान बढ़ाया है देवेंद्र को टिकर देने के पीछे मोदी का मकसद यही था कि जो गरीम मा का बेटा होता है उसके सपने भी पूरे होने जाए मोदी का देवेंद्र को टिकर देने का मकसद यही था कि मेरे देश के जो खिलाडी है पूरे हिंदुस्तान के खेल जगट के बेटे बेटिया है उनको प्रोच्छान मिले कि आपका खेल का कारकाल यह देश कभी भूलने वाला नहीं है और उसका सिंबॉल यह हमारा देवेंद्र है और इसले में चुरू वाचियों से विशेज रुपते ऐसा गरीबी से ही लड़ा ऐसा नहीं दुनिया में जाकर के देश का डंका बजाया ऐसे मेरे साथी को चाए वो चुरू हो जुन्जनू हो या सिकर हो आप भारतिये जनता पार्टी को भरपूर आशिरवाद दीजिए और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ आपके सपनों को पूरा करने के लिए मैं एडी चोटी का छोड लगा दूंगा जी गर्मी कितनी क्यों न हो मतदान पूरा होगा के गर्मी के काण मतदान कम होगा ऐसा नहीं होगा न गर-गर जाएंगे माता ओ बैनों को मेरी बात बताएंगे चुनाव जीतने के लिए मतदान करेंगे अच्छा मेरा एक और काम करेंगे मेरा पर्सनल काम है करेंगे गर-गर जाकर कहना कि हमारे मोदी जी चुरू आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे मैं यहां भाजपा के सभी वरिष्ट नेताओं को भी सारवजनी ग्रूप से प्रार्थना करता हूँ सारवजनी ग्रूप से कभी कभी करना पड़ता है ऐसा है कि चुनाओं का समय है हर किसी के जिम में बहुत सारा काम है लेकिन इनको मन में रहता है कि प्रणामंत्री जी आए और हम नहीं जाएंगे तो कैसा लगेगा मेरी आप कायरकरताओं से भी रंती है कि आप बिलकुल मेरी चिंता छोड़ दीजिए सभी कारकमों में वरिष्ट लोगों को दोड़ने की जरुवत नहीं है कोई छोटा कारकरता भी रहेगा तो मोदी भी छोटा है छोटे के मगल में बैड़ जाएगा आप कृपा करके सभी कारकमों के लिए मत दोड़गे मेरे साथ बोलिया भारत माता की भारत माता के भारत माता के